ये कहानी मैं दीपिका के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने जा रहा हूँ। ये बात कुछ साल पहले की है। वो एक सर्दियों की रात थी। मैं और मेरी छोटी बहन अंशु, हम दोनों मेरे कमरे में बिस्तर पर रजाई ओढ़कर गहरी नींद में सोए हुए थे। मैं उस समय 19 साल की थी और अपने पेरेंट्स की गैर मौजूदगी में मैं अकेली ही घर पर अपनी छोटी बहन अंशु का ख्याल रख रही थी। मेरे मम्मी पापा दादी से मिलने के लिए गांव गए हुए थे और वो दोनों वहां पर करीब एक हफ्ता रहने वाले थे और इसीलिए उन दिनों घर की और अंशु की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर थी।
3 ja 6, 2 4 ja 8, 2 5 ja 10.
वो रात के करीब 1 बजे का समय था और उस समय हमारी सोसाइटी की लाइट गई हुई थी। मैं और अंशु गहरी नींद में थे जब अचानक ही मेरी आंखें हमारे पालतू डॉगी बूजो के भौंकने की आवाज़ से खुली। बूजो घर के नीचे वाले फ्लोर पर था और पता नहीं क्यों पर वो लगातार भौंकता जा रहा था। मैं बिस्तर से उठी और बूजो क्या कर रहा है ये देखने नीचे वाले फ्लोर की तरफ जाने लगी। जब मैं सीढ़ियां उतर रही थी तो मुझे बूजो हमारे घर की एंट्रेंस पर खड़ा हुआ दिखाई दिया। वो लगातार भौंक रहा था और अपने पंजों से दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहा था। बूजो आमतौर पर ऐसी हरकत तभी करता था जब उसे टॉयलेट करने बाहर बगीचे में जाना होता था, लेकिन फिर भी मुझे उसका बिहेवियर थोड़ा अजीब लगा क्योंकि पहले उसने कभी भी रात के 1 बजे तो ऐसा नहीं किया था। पर फिर भी मैंने सोचा कि शायद उसको हल्का ही होना होगा और इसीलिए मैं नीचे आई और बूजो के लिए दरवाज़ा खोल दिया। लेकिन तभी मेरे दरवाज़ा खोलते ही बूजो बहुत ही तेजी से दौड़ता हुआ किसी के पीछे भागा। बूजो किसके पीछे भाग रहा था मैं ये देख भी नहीं पा रही थी क्योंकि उस समय हमारी पूरी सोसाइटी अंधेरे में डूबी हुई थी। मैं अपना मोबाइल फ़ोन लेने ऊपर अपने कमरे की तरफ भागी ताकि मैं उसकी फ्लैशलाइट इस्तेमाल करके बाहर बूजो को ढूंढने जा सकूं। मैंने अपना मोबाइल उठाया और भागते हुए वापस नीचे आई।
मैं अभी घर से बाहर निकली ही थी कि तभी मुझे मेरे पीछे से बूजो के भागते हुए कदम वापस घर के अंदर जाते हुए सुनाई दिए। मैं भागती हुई वापस घर के अंदर आई। बूजो ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर आधा चढ़कर ही रुक गया था और मुझे उसकी तेज तेज सांस लेने की आवाज़ आ रही थी, लेकिन मुझे बूजो बिल्कुल भी दिखाई ही नहीं दे पा रहा था क्योंकि उस समय सीढ़ियों पर काफी अंधेरा था। बूजो के घर में वापस आते ही घर के अंदर एक अजीब सी बदबू भी घुस आई थी और वो इतनी गंदी स्मेल थी कि मैं उसे डिस्क्राइब भी नहीं कर सकती। मुझे बूजो पर बहुत गुस्सा आया और इसीलिए मैंने उसको डांटने का सोचा और मैंने जैसे ही अपने मोबाइल फ़ोन से बूजो की तरफ फ्लैशलाइट मारी, मैं डर के मारे चिल्ला पड़ी। सीढ़ियों पर बूजो नहीं बल्कि एक अजीब सा आदमी खड़ा हुआ था जो कि जोर जोर से कुत्तों की तरह हाँफ रहा था और मुझे देखते ही वो पागलों की तरह हंसने लगा। मैं चिल्लाती हुई घर से बाहर भागी और हमारे सबसे नज़दीकी पड़ोसियों का दरवाज़ा पीटने लगी। जैसे ही उस घर में रहने वाले अंकल आंटी ने दरवाज़ा खोला, हम तीनों ने उस डरावने साइको आदमी को मेरे घर से निकलकर बाहर भागते हुए देखा। मैं बहुत ही बुरे वाले शौक में थी और वहीं अपने पड़ोसियों के पास खड़ी हुई रो रही थी कि तभी बूजो कहीं से दौड़ता हुआ वापस लौट आया और वो भी जोर जोर से रोने लगा। मैंने बूजो को ध्यान से देखा तो मैंने पाया कि उसकी पीठ से खून आ रहा था। शायद बूजो घर से निकलकर उस पागल आदमी के पीछे ही दौड़ा था और मुझे लगता है कि ज़रूर उस दरिंदे ने ही मेरे प्यारे बूजो को इतनी बुरी तरह चोट पहुंचाई थी। आज कई सालों बाद भी मैं उस डरावनी रात को याद करके डर जाती हूँ और मेरा दिमाग और भी बुरी तरह हिल जाता है ये सोचकर कि क्या होता अगर उस रात वो भयानक आदमी घर से बाहर निकलने के बजाय ऊपर सो रही मेरी छोटी बहन के पास चला जाता।